जो है वो थोड़े से यहाँ पे शायद डेंजर में हो सकती है। देखिए, सबसे पहले तो ये आपसे बात करने वाला हूँ कि हमने यहाँ पर पास में देखा था कि पबजी बैन हुआ था, टिकटॉक बैन हुआ था, चाइनीज के जो सॉफ्टवेयर थे वो तो बैन हुए थे, लेकिन एक दो साल से मैंने एक चीज यहाँ पे ऑब्जर्व करी है कि चाइनीज कंपनीज की जो होती है ना, कोई न्यूज ऐसी निकल के आ जाती है कि कभी कहीं ईडी का रेट पड़ गया, कभी कोई नोटिस आ गया, कोई गवर्नमेंट की एजेंसी का कुछ हो गया। और आप खुद देख सकते हैं कि पिछले साल यानी कि 2022 की स्टार्टिंग में Xiaomi के ऊपर आया था, रिसेंटली Vivo के साथ भी कुछ ऐसे सीन्स हमें सुनने सुनने को मिले थे। और अब शायद हो सकता है कि Xiaomi Vivo के बाद अपना जो oppo ग्रुप है जिसके अंदर oppo, OnePlus, realme आते हैं, अब इसके ऊपर भी कुछ हो जाए। और ये चीज जो रहती है ना, मेरे को थोड़ी सी इंटरेस्टिंग भी लगी थी कि कहीं ऐसा नहीं हो कि चाइनीज कंपनी को थोड़ा इतना मुश्किल कर दे इंडिया में सर्वाइव करना कि कहीं ये लीव आउट ना कर दे। मतलब एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, आप इसे डायरेक्ट भी कह सकते हैं, इनडायरेक्ट भी कह सकते हैं, लेकिन वन प्लस और realme ने ऑफिशियली अपने टीवीज बनाना बंद कर दिए। मतलब मैं खुद वन प्लस का जो इंडिया का जो सबसे बड़ा स्टोर है, मतलब सबसे बड़ा नहीं कहूंगा कि ये कनॉट प्लेस दिल्ली में स्टोर था, वहां गया, वहां ये चेक करने कि एग्जैक्टली इनके टीवीज का क्या, तो उन्होंने बताया कि टीवीज की सेल्स भी थी, शायद प्रॉफिटेबल इतना नहीं था या फिर आफ्टर सेल सर्विस इतनी अच्छी नहीं दे पा रहे थे इसलिए हटा दिया, लेकिन realme को भी हटा दिया। और सरप्राइजिंगली जो वन प्लस है ना, वो स्मार्ट टीवी के जो टॉप फाइव प्लेयर्स होते हैं ना, उसके अंदर आपको यहाँ देखने को मिलता है। तो ये एक चीज तो यहाँ पे थी। इसके साथ ही यहाँ पर अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो एक बात ये बता सकता हूं कि हो सकता है कि आने वाले फ्यूचर में शायद चाइनीज कंपनियां इतना अच्छा शायद ना करें, लेकिन शायद आने वाले समय जो चाइनीज कंपनीज हैं वो शायद उनके ऊपर और भी प्रॉब्लम्स आ वगैरह सकती हैं। लेकिन चलिए इसके साथ ही बात करता हूं कि ये जो चीज है ना, मेरे को क्लिक कहां पर हुई थी। बेसिकली पिछले हफ्ते यहाँ पे कुछ थोड़े टाइम पहले यहाँ पे मैंने विजिट किया था इंडिया mobile congress को, जो कि न्यू दिल्ली के अंदर हुआ था। वहां पे जितनी भी mobile फोन कंपनीज थी ना, उसमें से सिर्फ एक ही mobile फोन की हैंडसेट मेकर ने अपना एक बूथ लगाया था, वो थी लावा, जो कि देख के काफी अच्छा लगा क्योंकि जितनी भी चाइनीज कंपनीज हैं और इंडियन कंपनीज के साथ जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है ना, उसमें एक बात बता देना चाहता हूं कि Chinese Companies में ज्यादातर में ऐसा रहता है, कई बार एरोगेंस रहता है या फिर कई बार हम कोई फीडबैक वगैरह प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं ना, उसे वो इतने अच्छे तरीके से लेते नहीं है। लावा जैसी कंपनी के साथ एक एक्सपीरियंस रहा था कि उनके फोन के साथ मेरे को थोड़ी दिक्कत आई थी, तो मैंने उनको बोला कि ऐसा ऐसा मेरे को दिक्कत आ रही है, तो आपका इसके बारे में क्या कहना है। उन्होंने कहा कि अगर आपकी यूनिट में दिक्कत है, हम आपका लेंगे, टेस्ट करेंगे ताकि किसी और के प्रॉब्लम नहीं आए, आप दूसरा यूनिट लीजिए, टेस्ट कीजिए, अगर प्रॉब्लम आती तो आप हमें बताइए। तो इस टाइप की कुछ चीजें मेरे को अच्छी लगी कि कम से कम इंडियन कंपनीज फीडबैक को थोड़ा सीरियसली लेती है और उस पर यहाँ पे काम करती है। Chinese Companies में एक चीज मेरे को थोड़ी सी कम लगी, लगा कि शायद उन्हें ऐसा लगता है कि एरोगेंस हमेशा थोड़ा सा ज्यादा हो गया है। हालांकि हर एक कंपनी का अलग अलग हिसाब रहता है, किसी का यहाँ पे नाम नहीं ले रहा मैं, लेकिन ये एक चीज थी। हालांकि इंडिया mobile congress के बारे में एक बात बताता हूँ जो मुझे काफी इंटरेस्टिंग और यूनिक लगी थी। देखो, आप लोग को पता होगा या जिनको नहीं पता तो यूएसए के अंदर कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक शो होता है, ऐसे ही आपको mobile वर्ल्ड congress देखने को मिलता है स्पेन बार्सिलोना के अंदर। लेकिन इंडिया के अंदर एक ऐसा कोई tech इवेंट नहीं था जहाँ पे दुनिया भर की और इंडियन कंपनीज भी आए, पार्टिसिपेट करो और अपनी technology शोकेस करें। अब इंडिया mobile congress होता था लेकिन इतना बड़ा नहीं होता, तो मैं भी इसको शायद थोड़ा नेग्लेक्ट करता था। लेकिन इस बार जब मैं पहली बार गया ना तो समझ में आया कि यह चीज काफी सही है। मतलब मैं लिटरली बोलता हूं कि अगर आपको tech में इंटरेस्ट है या फिर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर टेलीकम्युनिकेशंस, यार आपको हमेशा इंडिया mobile congress को विजिट करना चाहिए। और हाँ, इसका कोई टिकट भी नहीं होता, पहली क्लैरिफाई कर देता हूँ, बस रजिस्ट्रेशन करना है, जीरो रुपी फीस है और आप जाके देख सकते हो। और कोई प्रमोशन वगैरह नहीं है क्योंकि लिटरली यहाँ पे कोई पैसे नहीं लिए जाते आपसे और ना ही कोई भी जो कंपनी रहती है वो यहाँ पे अपनी सेल्समैनगिरी करती है। मतलब समझ गए ना कि हमने स्टॉल लगा दी, आपको सामान बेचा जा रहा है, ऐसा नहीं वहां पे प्योर tech वाली चीज है। मतलब कुछ एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि मैं जियो के बूथ पर गया तो जियो ने लिटरली वहां पे डेमो में अपना एयर फाइबर लगा रखा है, उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन सेटअप कर रखा है, उन्होंने जो अपना जो सैटेलाइट इंटरनेट वाला डाल रखा है तो उसको आप देख सकते हैं। जियो के एग्जीक्यूटिव से आप बात कर सकते हैं, यहां तक कि टेलीकम्युनिकेशन के इक्विपमेंट उन्होंने शोकेस कर रखे हैं। और ये काफी अच्छी बात है कि इंडियन कंपनी ने 5G का जो मिलीमीटर वेव के लिए जो मॉड्यूल्स जो टावर पे लगाए जाएंगे उनको वहां पे शोकेस कर रखा है, जो कि मेड इन इंडिया। और ये काफी अच्छी चीज है। ऐसे प्रोडक्ट्स के अंदर जियो ग्लास है, गेम्स खिला रहे हैं और वो एक्सपीरियंस देने की कोशिश कर रहे हैं, वो चीजें आपको शोकेस कर रहे हैं जो अभी मार्केट में रिलीज नहीं हुई। ये एक अच्छा लगा। जियो से एयरटेल ने भी ऐसी कोशिश करी, यहां तक कि नोकिया जैसी कंपनी, हालांकि मैं एचएमडी ग्लोबल की बात नहीं कर रहा जो हैंडसेट बनाती है, मैं यहाँ नोकिया एक्चुअल असली वाली की बात कर रहा हूं जो यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट बनाती है। उन्होंने लाइव 6G का डेमो यहाँ पे डाल रखा था। मैंने Twitter और एक्सप्रेस की फोटोग्राफ वगैरह पोस्ट करी थी। बेसिकली 6G था तो मैंने नोकिया से बात करी, उन्होंने ये बताया कि technology पहली बात तो अभी बहुत ही इनिशियल फेज में है, 28 गीगाहर्ट्ज का ये लोग स्पेक्ट्रम ये लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं। और उनका ये कहना था कि 6G अभी हमारा सिर्फ रेडार होता है ना कि एक जगह आपकी लोकेशन कहां पर एरिया में, उसी तरीके से काम करता है और ये अभी अंडर डेवलपमेंट है। इसको हमने शोकेस किया था mobile वर्ल्ड congress स्पेन के अंदर, उसके बाद अब इसे यहां पर लेकर आ रहे हैं और इस technology को हम लोग लोगों को शोकेस कर रहे हैं, दिखाना चाहते हैं। लेकिन ये technology तैयार होने में 5 साल लगेंगे और कंज्यूमर के हाथ में आने में 7 से 8 साल लगेंगे। लेकिन आप एक एक्सपीरियंस तो कर सकते हो technology का कि आखिर फ्यूचर कैसा होगा, 6G कैसा होगा, और भी काफी सारी थी। तो हाँ यार, एक एक्सपीरियंस अच्छा लगा। और यही है कि इस टाइप के इवेंट्स में अगर हम लोग जाएंगे तो जिन लोगों को tech में एग्जैक्टली में इंटरेस्टेड है, सिर्फ mobile फोन्स के नहीं, उससे आगे बढ़ के अगर हम बात करें तो लिटरली आपकी भी नॉलेज बढ़ेगी और मेरे को भी एक अलग एक्सपीरियंस था। खैर उन सब की बात जाने देते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर हम इंडिया में आए तो चीजें सिनेरियो बहुत तेजी से बदल रहा है। मतलब ये पता चला कि इंडिया अब जो टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट है, अब हम अफ्रीकन कंट्रीज को भी कुछ प्रोवाइड करने वाले, बहुत सही चीज लगी। यहां तक कि जियो अपने 5G के इक्विपमेंट्स को भी बना रही है। और ये भी मेरे को यहाँ पे काफी ज्यादा अच्छा लगा कि एग्जैक्टली में जो जियो हो गई या फिर जो आपकी दूसरी टेलीकम्युनिकेशन पार्टनर, सब इंडिया वाले काफी अच्छा यहाँ पे कंपीट कर रहे हैं। मतलब कि एक तरह से इंडिया में चाइनीज और कंपनीज जो रहती है ZTE और Huawei, उनकी एंट्री तो यहाँ पे चलो बंद कर रखी है और वो तो इन्होंने पार्टिसिपेट भी नहीं किया यहाँ पे। लेकिन उसके कंपटीशन में देखा जाए तो बहुत ही कम कंट्रीज है जो एग्जैक्टली में टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट अच्छी क्वालिटी के दूसरों को प्रोवाइड करती है। मतलब चाइना से ZTE Huawei हो गए, फिर आपकी एरिक्सन आती है, फिर आपकी नोकिया आती है और samsung आती है। इनके अलावा अगर कंपनीज यहाँ पे इंडिया से डेवलप हो रही तो वो एक काफी अच्छा मेरे को लगा, एक प्राउड मोमेंट सा लगा कि technology वाइज भी हम काफी काम कर रहे हैं। और एक बात मेरे को यहाँ पे अच्छी लगी कि मैं यहाँ पे वोडाफोन आइडिया से भी मिलने गया था, उनके बूथ पर भी, उनसे मैंने यही पूछा आप बताओ अपना 5G कब आ रहा है। तो कुछ बातें पता चली, मैंने पास में भी शेयर किया तो रिपीट कर देता हूं अगर, अगर आप लोगों को नहीं पता तो। पहली बात, वोडाफोन आइडिया का 5G आएगा, कब आएगा ये नहीं पता, लेकिन नॉन स्टैंड अलोन नेटवर्क पे वो काम कर रहे हैं। एयर फाइबर का डेमो उन्होंने दिखाया था और यहाँ पर उन्होंने मेरे को ये भी दिखाया था कि वो मिलीमीटर वेव पर भी यहाँ पे काम कर रहे हैं और उन्होंने मिनिमम रोल आउट ऑब्लिगेशन होता है जिसके तहत उन्होंने पुणे और दिल्ली के कुछ एरियाज के अंदर 5G को रोल आउट किया है, जहां पे कुछ कंज्यूमर शायद इसे यूज भी कर सकते हैं, लेकिन पैन इंडिया कब होगा ये नहीं पता। उसके कंपैरिजन में जियो और जो एयरटेल है वो काफी एक अच्छा काम कर रहे हैं। खैर ये भी काम है और देख के ऐसा लगता है कि इंडस्ट्री जो थी ना, मतलब पहले हम चाइना पे काफी ज्यादा डिपेंडेंसी रखते थे, फिर धीरे-धीरे चीजें चेंज होने लगी। मतलब एक रिसेंट न्यूज तो बताऊं तो आपको कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास भी अब इंडिया में बनता हुआ देखने को मिलेगा, जो कवर ग्लास होगा वो। इसके साथ ही iPhone 17 का प्रोडक्शन चाइना से पहले इंडिया में शुरू किया जाएगा। रिसेंटली मिंग ची को फेमस Apple एनालिस्ट है, उन्होंने रिपोर्ट किया था। और अभी विस्ट्रॉन की फैसिलिटी टाटा एक्वायर करने वाला, उसमें जो iPhone बनेंगे वो बाहर भी जाएंगे बिकने के लिए। चीजें हम मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे बढ़ रहे हैं, जो कि काफी अच्छी चीज है। हालांकि एक और एक ऐसा फील्ड है जहां पे हम काफी अच्छा कर रहे हैं, इवन चाइना से भी बहुत बेटर कर रहे हैं। और ये बात मैंने ना एक बहुत बड़ी कंपनी के सीईओ से सुनी थी। हालांकि मैं चलो आपको सब बता देता हूं। बेसिकली मैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को कवर करता हूं और इंडिया में जो दो कंपनी जो अच्छा काम करती है वो है ओला इलेक्ट्रिक और एथर। और एथर के सीईओ जो मिस्टर तरुण मेहता, उनके साथ मैं थोड़ी देर के लिए मतलब बैठा था, उनके साथ थोड़ी कॉन्वर्सेशन करी थी, तो पता चला कि बेसिकली इंडिया में जो इनोवेशन का लेवल हो रहा है खासतौर पे इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में, वो नेक्स्ट लेवल है। क्योंकि चाइना में जो प्रोडक्ट्स बन रहे हैं ना वो यूज एंड थ्रो, उनमें technology वाइज कुछ नहीं है। जो डेवलपमेंट यहाँ पे लोग कर रहे हैं वो काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल है। और इस टाइप के जो प्रोडक्ट्स होते हैं ना, इससे पहले वर्ल्ड में कभी नहीं आए। मतलब कि उन्होंने बताया कि एथर को उन्होंने शुरू किया था, लेकिन वो दुनिया का इकलौता पहला स्कूटर है, मतलब ओनली स्कूटर इसमें गूगल मैप्स आपको देखने को मिलता है। उन्होंने गूगल जैसी कंपनी को कन्विंस कर दिया ताकि वो अपने फोन, अपने सॉरी स्कूटर के अंदर गूगल मैप्स डाल सके और सारी स्मार्ट फंक्शनलिटीज को इंप्लीमेंट कर सके और एक स्मार्ट स्कूटर बना सके। और देखा जाए तो वो एक ऐसी चीज है जो काफी अच्छी लगी। सेम कहानी ओला इलेक्ट्रिक के साथ है। अब ओला इलेक्ट्रिक के बारे में काफी सारी चीजें आती रहती है, लेकिन उनकी फैक्ट्री मेरे को बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि फैक्ट्री जो उन्होंने क्रिएट कर रखी है ना वो वर्ल्ड क्लास लेवल की, इवन उनसे भी बेटर है।
और वो 24/7 चलती है, फुल्ली ऑटोमेटेड कर रखा है उन्होंने, बहुत अच्छे तरीके से बनाते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि वहां पे आपको काफी अच्छी चीजें देखने को मिलती है और सरप्राइजिंग बात है कि वो ही मेरे को एक ऐसी कंपनी देखी जो हर साल सबके लिए अपने दरवाजे खोल देती है कि कोई भी अगर उनकी फैक्ट्री विजिट करना आ, आ, आना चाहता है ना तो यहाँ पे उनकी फैक्ट्री वगैरह विजिट कर सकता है। खैर वहां पर एक अलग टाइप का इनोवेशन हो रहा है और उन्होंने तो मेरे को ये भी बोला था कुछ साल के बाद शायद हम चाइना को भी क्रॉस कर जाए और हम ऐसे इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाएंगे जो हम ग्लोबल लेवल पे सेल कर सके, जो कि मेड इन इंडिया होंगे, जो कि काफी एक सही चीज लगी। तो यार काफी सारी चीजें हो रही है। हालांकि हमने चाइनीज फोन से कंपेयर करा था चाइनीज कंपनी से, हालांकि उनकी हालत मेरे को लगता है कि बीच बीच में सुधरती रहेगी, अच्छी होती रहेगी, लेकिन बात है कि सही तरीके से काम करे, अच्छे प्रोडक्ट दे लोगों को, डेटा प्राइवेसी का ख्याल रखे, तो यार क्या ही बात होगी। और mobile फोन में तो ये भी बता सकता हूँ कि iPhone जब से बनने लगा है तब से गूगल की नजर भी, और 2024 में पिक्सल फोन्स भी जब इंडिया में बनेंगे, उम्मीद करता हूं कि इंडिया में उनकी कीमत सुधर जाए, क्योंकि इंडिया में गूगल एक one of the fastest growing brand में आ गया था जब पिक्सल 7 आए थे, 7a आया या 7 सीरीज के फोन्स निकाले। 8 सीरीज की प्राइसिंग बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर कीमत कम हो जाए, प्रोडक्ट सही हो जाए, इंडिया के कंडीशन के हिसाब से गूगल पिक्सल तक बिक सकता है। या इस टाइप की बातें तो चलो यार हम काफी ज्यादा करते रहते हैं। लेकिन चलिए अब अगर आप में से किसी का कोई क्वेश्चन वगैरह चैट वगैरह में ना, तो उसको यहाँ पर देख लेते हैं और करते हैं। बाय the way 10 बजे लाइव स्ट्रीम थी, तो 10 बजे से देखा जाए तो उससे पहले हमने काफी सारी चीजें यहाँ पे कर दी थी। तो अब देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है। आ, तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि किसी का कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो देख लेते हैं एक बार। नॉर्ड सी थ्री में ग्रीन लाइन की प्रॉब्लम आएगा क्या फ्यूचर में? शायद आ, अब शायद थोड़ा मुश्किल है, पुराने फोन्स में आया था, आ, अब अभी शायद थोड़ा मुश्किल है, इसलिए वन प्लस ने रिसेंटली अपना जो पार्टनर होता है वो samsung से हटा के बीओई को यहाँ पे पकड़ लिया है। लेकिन फिर भी गारंटी नहीं ले सकते कि ग्रीन लाइन की प्रॉब्लम आएगी कि नहीं आएगी। 8 सीरीज 9 सीरीज में बहुत ज्यादा ऑब्जर्व की गई है। आ, कुछ लोग कह रहे हैं कि आवाज़ ठीक नहीं आ रही, तो शायद इंटरनेट की कनेक्टिविटी हो सकती है। सॉरी अगर, क्योंकि बेसिकली लाइव स्ट्रीम है तो उसमें हम ज़्यादा चीज़ें कर नहीं सकते यहाँ पे। इसके साथ ही how is it going with Realme, it hasn't been with even Madhav. देखो realme के साथ सिंपल सी बात यह है कि realme वालों के ज़्यादातर जो इंस्ट्रक्शंस आते थे वो चाइना से आते थे और माधव शेठ और उनकी टीम यहाँ पे एग्जीक्यूट करती थी। उनको पास ज़्यादा यहाँ पे कंट्रोल नहीं था। Basically he was the face जो कि यहाँ पे कंपनी के बिहाफ पे यहाँ पे करते थे। अभी के समय बात यह है कि realme धीरे धीरे बाउंस बैक कर रही है, बजट में नार्जो पे काम कर रही है, realme 11, 11X और 11 प्रो सीरीज के अंदर भी, और अभी सोचने में लगे हुए हैं कि जीटी सीरीज को इंडिया में लाए कि नहीं लाए। तो देखते हैं, अगर realme अच्छे फोन्स लाएगा, लोगों को पसंद आएंगे तो चलता रहेगा मार्केट में, सिंपल सी बात है। आ, इसके साथ ही GTA 5 का GTA 6 का जो ट्रेलर होता है ना यार दोस्तों, मेरे को लगता है कि यार दिसंबर में ही आएगा। और देखने वाली बात है कि पीसी के लिए आता है कि नहीं आता या कंसोल के लिए आता है, लेकिन काफी इंटरेस्टिंग गेम है क्योंकि ऑलमोस्ट 10 साल हो गए GTA 5 को लॉन्च हुए, क्योंकि ये PS3 पे लॉन्च हुआ था, मेरे को आज भी याद है। और PS3 के बाद PS4 पे भी आया, PS5 पर भी आया, अब GTA 6 आएगा तो देखते हैं। आ, इसके साथ ही बात की जाए तो redmi Note 3 कैसा है? मेरे को लगता है कि अच्छा फोन रहेगा, चाइना में लॉन्च हुआ है, मेरे को लगता है कि शायद जनवरी तक इंडिया में भी ले आएंगे ये लोग, उनकी काफी पॉपुलर सीरीज रहती है। इसके साथ ही लोगों का सवाल है कि वन प्लस ट्वेल्व ले कि एस ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा ले। देखो अगर आपको बेस्ट पॉसिबल smartphone एक्सपीरियंस चाहिए ना तो फिर तो आप एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा ले। बजट अगर कम है तो एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा को भी देख सकते हैं, वो भी सही फोन है। उसके बाद आप वन प्लस ट्वेल्व को भी यहाँ पर देख सकते हैं। मेरी नजर में तो रिकमेंडेशन ये है कि जहां पर मैं अगर ओवरऑल एक्सपीरियंस को देखें तो यहाँ पे उसको हम थोड़ा बेटर बोलना चाहेंगे। इसके साथ ही Xiaomi Pad 6 कैसा रहेगा? यार ठीक है यार, यहाँ पे तो वो एक चीज है। आ, इसी के साथ ही बात करें तो Nothing Phone 2 versus OnePlus R, तो ओवरऑल बात करें तो वन प्लस इलेवन आर थोड़ा सा बेटर फोन है, थोड़ा सा वैल्यू फॉर मनी लगता है। इसके साथ ही काफी दूसरे सवाल भी है। मैं ये कहूंगा कि mobile फोन के अलावा आप दूसरे सवाल भी पूछे ना तो ज्यादा अच्छा लगे, क्योंकि मेरे हिसाब से मतलब अगर आप देखेंगे ना तो मैंने अभी फिलोसफी काफी चेंज करी है कि mobile फोन्स का मतलब, मतलब technology का मतलब mobile फोन्स ही नहीं होता, इससे और भी काफी ज्यादा चीजें रहती है। आ, लावा की करंट सिचुएशन के बारे में थोड़ा बता। देखो लावा ठीक कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग पे काम कर रहा है, और लावा के बारे में एक दो बातें बता सकता हूँ कि शायद बहुत ही जल्दी हमें उसका कोई नया फोन देखने को मिले। हाल ही में कोई लीक न्यूज वगैरह आई थी, तो उम्मीद करते हैं कि चीजें यहाँ पे बेटर करते रहे। और मेरे हिसाब से बजट पे थोड़ा सा कम फोकस करें, अगर 20 से 30 हजार में अगर और फोन निकाले, अग्नि 2 अच्छा था लेकिन उसके अंदर और इंप्रोवाइज करे, चीजें चेंज करे, 20 से 30 हजार में जंप करे, एक पोटेंशियल है उस ब्रांड में जो उसका वो फायदा उठा सकता है। इवन जब मैं इंडिया mobile congress में लावा के बूथ पर था तो एक बात मेरे को लगी यार, वो एक लौती एक main stream mobile phone player है, तो उसका वो फायदा उठा सकते थे। वो अपने कुछ प्रोटोटाइप या कुछ इमेजेस या डमी फोन भी रखते थे जो अभी आए नहीं है एक केस के अंदर, तो कम से कम लोगों का इंटरेस्ट आता, लोग उनके बूथ पे आते, जिससे फ्री में हाइप मिलती क्योंकि लोग उसकी पिक्चर सोशल मीडिया पे शेयर करते। ये एक छोटी सी चीज है जो लावा यहाँ पे कर सकता था, तो वो एक चीज मेरे को लगी यहाँ पे। ठीक है, तो लावा के बारे में हमने बात करी। इसके साथ ही लावा ब्लेज प्रो फाइव जी में फोर प्लस ही है क्या नहीं, इसका मतलब मैं समझा नहीं, लेकिन Xiaomi के कंपटीशन से निकल जाएगा कुछ सालों में। देखो Xiaomi अभी तो नहीं निकलने वाला, बहुत बड़ी कंपनी और चाइना में लोग बहुत पैसा बना रहे हैं, तो डेफिनेटली जब तक चाइना में सर्वाइव कर रहे हैं इंडिया में रहने वाले, लेकिन अगर इंडिया में गवर्नमेंट का या ईडी या किसी भी कुछ टाइप का अगर अलग प्रेशर पड़ता है तो सिचुएशन यहाँ पे चेंज हो सकती है। कई बार चीजें देखने में, कई बार कोई भी चीज इनिशियली काफी ज्यादा ऊपर जाती है ना तो उतनी ज्यादा नीचे भी जाती है। टिकटॉक के साथ यही हुआ, 2020 में वो गूगल सर्च में, गूगल प्ले स्टोर में नंबर 1 ऐप था, अब वो काफी नीचे गिर चुका है। तो बेसिकली बात यह है कि जो कंपनी धीरे-धीरे बेटर कर रही है, अपने आप को स्टेबलाइज कर रही है, अपने आप को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई कर रही है, एक जगह स्टिक नहीं कर रही, वो लंबे समय का खेल खेल सकती है। samsung है, mobile फोन खत्म भी हो जाए ना उसका बिजनेस तो भी उसे इतना फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि बाकी जगह स्टेबिलिटी है। वैसा इन कंपनीज को भी करना पड़ेगा। इसी के साथ ही बात करें तो आ, काफ़ी सारी चीज़ें आते हैं। माइक्रोमैक्स की कहानी क्या है? देखो माइक्रोमैक्स का सिंपल सी बात यह है कि माइक्रोमैक्स जो है कि अभी कभी फ़ोन आता है कभी नहीं आता, तो मैं कहूँगा कि मेरा कोई हाई एक्सपेक्टेशन नहीं है। अगर उन्हें लोगों का भरोसा दोबारा से जीतना है तो बहुत ही तगड़ा काम करना पड़ेगा और सिर्फ एक बार नहीं, लगातार एक साल तक अच्छा काम करो, अच्छे फ़ोन निकालो, लोगों को अच्छी सर्विस दो, तो आप लोगों का एक अच्छा भरोसा गेन कर सकते हो। लेकिन कम से कम कुछ टाइम देना पड़ेगा, अभी दोबारा से भरोसा कर पाना थोड़ी दिक्कत आती है। इसके साथ ही काफी सारे लोगों का सवाल है कि Xiaomi के हाइपर ओएस का नंबर वन बन सकता है। देखो एक ओएस यहाँ पे कंपनी को नंबर वन नहीं बना सकता। नंबर वन बहुत सारे फैक्टर्स बनाते हैं कि लोगों को उनका फोन पसंद आ रहा है, लोग किस सेगमेंट में खरीद रहे हैं, बहुत सारी चीजें। लेकिन हाइपर ओएस एक अटेम्प्ट है जिससे Xiaomi अपनी इमेज और लोगों को एक बेटर एक्सपीरियंस देने की कोशिश कर रहा है। चाइना वर्जन आया है, ग्लोबल वर्जन आने दो, तब की कहानी तब हम देखेंगे। आ, इसके साथ ही Xiaomi 11i series में डॉल्बी एटमॉस है बट वॉल्यूम डाउन हो गया। देखो इस टाइप के सवाल अभी 11i है नहीं तो उसको चेक नहीं कर सकता मैं। इसके साथ ही बात की जाए तो लोग ज्यादातर इसी टाइप के सवाल पूछ रहे हैं कि realme के बारे में, भरोस के बारे में पूछ रहे हैं। भरोस के बारे में तो देखो सिंपल सी बात है, जो भरोस था वो अभी एक प्रोजेक्ट के रूप में सामने आया था, एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन अभी भी हमें ऑफिशियली देखने को नहीं मिला। लेकिन अगर कोई न्यूज आएगी, कुछ भी आएगा, तो अपना जो मेरा जो एक्स का अकाउंट है मैं उस पर लेटेस्ट tech अपडेट हमेशा देता रहता हूँ, तो वहां पे आपको अपडेट मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट चीज होगी, कुछ नई चीज होगी तो डेफिनेटली वीडियो भी मिलेगा। सब्सक्राइब कर सकते हो अगर तक नहीं किया है तो। इसके साथ ही S twenty four ultra release होने के बाद एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा की प्राइस क्या रहेगी? मेरे को लग रहा है कि अभी एक लाख के आसपास ही रखेगा या नाइन्टी थाउजेंड भी जा सकता है। हालांकि चीज डिपेंड करती है। मेरे हिसाब से ट्वेंटी फोर अल्ट्रा जब लॉन्च हो जाए ना तो ऑफलाइन मार्केट में एक बार देख लेना, कई बार ऑफलाइन में कई सारे लोगों के पास बेटर डील्स मिल जाती है, ऑनलाइन कई बार हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ता है। एक टिप है ये। आसूस का टफ लेके एचपी का विक्टस, देखो सिंपल सी बात है कि टफ की मेरे को बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं लगी, तो एचपी विक्टस थोड़ा सा बेटर यहाँ पे लगता है। इसके साथ ही why Xiaomi is not consistent with their product lineup, हाँ वो छोटी सी दिक्कत है। बेसिकली Xiaomi को ना करने की तो कोशिश करते हैं, बेसिकली थर्टीन प्रो निकाला, फोर्टीन सीरीज भी यहाँ पर निकालेंगे, लेकिन एग्जैक्टली में जो फोन का यहाँ पे बिक रहा है ना वो एग्जैक्टली में उनके बजट फोन है, मतलब कि बेस्ट सेलर उनका redmi ट्वेल्व जा रहा है। तो Xiaomi को लग रहा है कि अपनी इमेज चेंज करने में धीरे-धीरे थोड़ा टाइम लगेगा, प्रोडक्ट सही निकाले, टाइमिंग सही रखे तो एक चीज है, और थोड़ी कंसिस्टेंसी रखे, वही बात है। देखो मोटा-मोटा हिसाब बताता हूँ Xiaomi जैसी कंपनी का क्या होता है। चाइना में बैठ के लोग डिसाइड करते हैं कि इंडिया के लोगों को क्या चाहिए, चाइना से इंस्ट्रक्शन आती है जिसे इंडिया की टीम एग्जीक्यूट करती है। ज्यादातर चाइनीज कंपनी में यही है, बाहर से डिसीजन लिया जाता है। अगर सारा का सारा डिसीजन पावर सब कुछ इंडिया में ले आना, काफी कमाल हो जाएगा। इसलिए मैं कहता हूं कि इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स में जो काम हो रहा है ना सब इंडिया में हो रहा है, मतलब आ, वो सारे डिसीजन सब कुछ इंडिया के हिसाब से ले रहे हैं और ऐसे प्रोडक्ट्स बना रहे हैं जो अगर इंडिया में सक्सेसफुल हो गए ना फिर तो आप कहीं भी चला लो। मतलब एक छोटा सा डिफरेंस मैं बता रहा हूं यहाँ पर क्या हो रहा है, तो वो एक चीज है जो मेरे को यहाँ पे काफी एक्साइट करती है, तो वो एक बात है यहाँ पे। इसके साथ ही काफी सारे दूसरे सवाल है कि mobile फोन लें या Microsoft versus Google which is better, और देखो डिपेंड करता है कि आप कर रहे हो। बिंग अभी भी मेरे को उतना एफिशिएंट नहीं लगता, गूगल ने अपने आप को जनरेटिव सर्च जब से लाई ना तब से वो मेरे को बेटर लगने लगा है। इसके साथ ही iPhone 13 की ग्रीन स्क्रीन में देखो हाँ अपडेट से वाली जो प्रॉब्लम थी कुछ लोगों को यहाँ पे हाँ डेफिनेटली देखने को मिली थी। इसके साथ ही तो अब वही यार सवाल यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं, तो मैं बोलूंगा कि अभी जितने भी लोग हैं तो वीडियो को यहाँ पे लाइक कीजिए, शेयर, शेयर तो चलो छोड़ो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। और ये एक छोटा सा टाइम था, वीडियो स्ट्रीम खत्म होने के बाद अपना जो फीडबैक रहेगा लाइव स्ट्रीम से रिलेटेड वो करिए, और अगर कोई भी प्रॉब्लम आई है, कोई भी टेक्निकल ग्लिच आया तो सारी चीजें यहाँ पे ऑटोमेटेडली हैंडल हो रही है। कुछ एआई का भी मैं यूज कर रहा हूँ तो मेरे को भी पता नहीं कि फाइनल आउटपुट यहाँ पे क्या होगा। तो चलिए यार खत्म करते हैं। तो thank you आपका इस लाइव स्ट्रीम बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर।